सर क्या कह रहा है सवाल में, क्वेश्चन क्या कहता है, पढ़ते हैं। क्वेश्चन में कहता है mister R own house property Delhi from the following information submitted to you, compute income from house property assessment year 21-22। 21-22 का मतलब आपको 20 और 21 के लिए सारा जवाब देना है। एमवी दे रखा है आपको, एफआर दे रखा है, एसआर दे रखा है। The house property was let out with effect from एक चार दो हजार बीस आठ हजार per month which was the vacated by the tenant 30 सितंबर 2020। किराएदार ने 30 सितंबर को खाली दे कर दिया। It remain vacant for 2 month, 2 महीने के लिए खाली पे रहा। फिर विद इफेक्ट फ्रॉम दिसंबर से फिर उसने अगेन let out कर दिया ग्यारह हजार रुपए महीने के। Other particular information, municipal tax, insurance premium, interest on money borrowed, purchasing of house. आपको house property की इनकम यहाँ पे निकाल के दिखाना है। देखो बड़ा सिंपल सा सवाल है, सिर्फ एक यहाँ पे वेकेंट का पॉइंट बताना है और कैसे करेंगे, इसलिए इस सवाल को यहाँ लिया गया है। ये सवाल भी कितने का आया होगा सर? 10 का। एचपी 10 नंबर का आता है आपके पेपर में और सैलरी 15 नंबर का आता है। चलिए सर, एमवी, एमवी हमारा है 90,000, एफआर आस पड़ोस के रेंट, और हमारा आ जाता है आगे एसआर सर कितने का? 1 लाख। एसआर के बाद आगे चलते हैं, ईआर निकालेंगे, ईआर इन दोनों में से हायर लोअर। अब निकालेंगे A triple R. Sir A triple R निकालेंगे तो क्वेश्चन खुद कह रहा है चिल्ला चिल्ला के कि 1/4/2020 को किराए पे दिया और सितंबर 30 को किराएदार भाग गया। सितंबर 30 में किराएदार चला गया, यानी 6 महीने रहा। फिर से 2 महीने खाली था, यानी अक्टूबर खाली था और नवंबर दिसंबर, यानी 1 दिसंबर से, यानी 1/12/2020 से लेके 31/3/2021 तक फिर किराए पे दिया। कितने होंगे? कितने होते हैं? 7 होते हैं। एक बार दोबारा गिनिए सर। यहां पे किराया था 8,000 पर मंथ और यहां पे किराया बनता है 4 महीने का आठ हज़ार इंटू में छ अड़तालीस, ग्यारह हज़ार इंटू में चार चौवालीस, बताइए। अब यहाँ पे घर रहा खाली, वेकेटेड रहा, दो महीने के लिए घर था खाली। अगर दो महीने के लिए घर खाली नहीं होता तो शायद मेरा रेंट जो था ये 92 ये ज़्यादा होता या कम होता, ये चेक करना होगा। अब आपका दो महीने खाली नहीं रहता तो आपका किराया क्या रहता, आठ हज़ार के हिसाब से ही रहता, दो महीने का और, ठीक है। यहाँ पे दो कंडीशन चेक करना है। नॉर्मली क्या देखते हैं, ई आर और ए ट्रिपल आर में से जो भी हायर है उसको हम मान लेते हैं क्या, जो दोनों में से हायर है उसे मान लेते हैं जीएवी। लेकिन यहाँ पे चेक करिए सर, पहले यहाँ तक देखिए आपको क्लियर है या नहीं है, फिर मैं आगे चलता हूँ। I H P इक्कीस हज़ार आठ सौ, ये कहाँ से आ गया? अच्छा इसका आंसर भी आ गया, अभी तो पढ़े हैं, एक मिनट जल्दी बताइए आप देख के। तो देख लिया। अब मैंने आपको बताया था सर, अगर 12 महीने का एक मन में कैलकुलेशन लो, क्योंकि वो कहते हैं कि सर हायर हम तभी कंसिडर, मान लेते हैं पूरे साल 12 महीने चढ़ा होता किराए पे, तो क्या एक लाख से ज्यादा होता या कम? दो महीने जोड़ते सोलह हजार रुपये और, तो आप बानवे में सोलह हजार और जोड़ोगे, दो महीने खाली पे था ना। अगर आपका पूरे साल किराए पे रहता तो डेफिनेटली एक लाख से ऊपर का किराया जाने वाला था। यानी हम जो गवर्नमेंट का स्टैंडर्ड रूल है, गवर्नमेंट कहता है आपका एक साल में एक लाख होना चाहिए। मैंने कहा सर मैं मना कहाँ कर रहा हूँ, मैं तो कह रहा हूँ एक साल में आपका पूरे एक लाख से ऊपर भी हो सकता है, जो कि मेरा सोलह हजार आ रहा है, लेकिन कुछ महीने खाली रहा इसलिए किराया था। तो गवर्नमेंट क्या कहेगा, आप प्रूफ करो कि खाली था या नहीं था, आपने प्रूफ करना है, जो कि हमें सवाल में कहीं मेंशन नहीं होता, हम ये अजम्पशन ले लेते हैं कि उसने प्रूफ कर दिया होगा।
मान लो ये होता कि भैया पांच हजार रुपए किराए थे और वो छह महीने के लिए, दो महीने के लिए खाली था, फिर हमने दे दिया चार हजार रुपये महीने, बाकी के चार महीने, तो ये हो जाते हैं सर तीस हजार रुपये और ये हो जाते हैं सोलह हजार। तो दो महीने जो खाली रहा कितना भी कुछ भी कर ले तो एक लाख तो नहीं जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन अगर होता ना कि टोटल किराया एक लाख से लोअर ही बन रहा, तब तो मैं हायर गवर्नमेंट लेके टैक्सेबल कर देता। लेकिन यहां पे एसएससी झूठ नहीं बोल रहा। क्यों नहीं बोल रहा? क्योंकि उसका जो है रेंट वो कहीं ना कहीं एक लाख से ज्यादा बन जाता अगर पूरे साल किराए पे रहता तो। तो अब जो यहाँ पे जीएवी निकलेगा ना सर, वो लोअर निकलेगा, दैट इज नाइनटी। ये सेक्शन तेईस सबसेक्शन चार कहता है हमारा, कहता है ऐसा सिचुएशन हो तो ये लेना है, ठीक है। अब हम माइनस क्या कर दें सर, एमटी। इस सवाल में एक यही मेन पॉइंट था, बाकी एग्जामिनर ने कुछ छोड़ा ही नहीं देने के लिए। आप म्युनिसिपल टैक्स कहता है बीस percent of municipal value, MV का बीस परसेंट यानी अठारह हजार, ये आ जाएगा एनएवी। सर क्या आएगा एनएवी सर? चौहत्तर हजार माइनस में कर देंगे ट्वेंटी फोर ए और माइनस में कर देंगे ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर ए कितना आ रहा है बाईस दो सौ, और ट्वेंटी फोर बी खुद ही बोल दिया क्वेश्चन ने, तो सर इसको माइनस करिए, ये आ गया आई एच पी कितने ट्वेंटी वन एट हंड्रेड, जो कि पहले ही जवाब आ गया था। अब चेक करिए ठीक होगा, फिर से देख लीजिए आपको जीएवी क्लियर है या इसके सिचुएशन फिर से बना के बता दूं। देखो वैकेंसी के केस में दिक्कत है, बाकी अगर किसी केस और होता तो नहीं। हमें सबसे पहला काम, जब खाली घर है तो हमें क्या करना है, टोटल एक बार कैलकुलेट करके देखना है कि जो टोटल किराया बनता है पूरे साल का वो एक्सपेक्टेड रेंट से ज्यादा बन रहा है नहीं बन रहा है। खाली है उसे भूल जाइए, खाली है उस बात को भूल जाइए, आप पूरे साल को एक किराए पे लीजिए। अगर एक्सपेक्टेड रेंट से ज्यादा बन रहा है हमारा ए ट्रिपल आर बारह महीने का, तब तो लोअर वाला पार्ट आ जाएगा। लेकिन इनकेस आपका एक्सपेक्टेड रेंट अभी भी ये आता, मान लेते हैं एक लाख पांच हजार, तब क्या आता? एक लाख पांच हजार हायर ही आता, तब लोअर कॉन्सेप्ट नहीं लगता। लेकिन अगर इन सभी को टोटल बारह महीने का मान लेते हैं और तब भी एक लाख के बराबर नहीं हो पाता, तब क्या आता? मान लो नहीं समझे। देखिए मैं बता देता हूं, केस नंबर वन, सर मेरा जो एक्सपेक्टेड रेंट है ना वो है एक लाख। मैंने कहा मेरा रेंट जो रिसीव हुआ है वो पांच हजार रुपये छह महीने तक और छह हजार रुपये बाकी के मेरे चार महीने तक, यानी मैं बताना चाहता हूं A triple R that is कितने हो जाएंगे, तीस हजार और चौबीस हजार मैंने बता दिया फिफ्टी। अब सबसे पहले वैकेंसी है या नहीं है? बिल्कुल है सर, दस महीने का डिटेल है तो दो महीने का क्या रहा होगा। अब सबसे पहले आप मन में कैलकुलेट करो, एक अजम्पशन लो कि ये बारह महीने तक किराए पे रहता तो क्या होता, पूरे बारह महीने तक रेंट पे रहता तो क्या होता, एक अजम्पशन लो। सर बारह महीने तक होता तो ज्यादा से ज्यादा दो महीने तक छह हजार और जोड़ देते हैं, या ज्यादा से ज्यादा पांच हजार दो महीने और जुड़ जाता है, यानी दस से बारह हजार और जुड़ना था। दस से बारह हजार जोड़ने के बाद भी तो एक लाख से ऊपर नहीं जा रहा। अगर आपका पूरे साल भी किराए पे रहता तब भी तो गवर्नमेंट यही कंसीडर करने वाला था, करने वाला था यही ना। तो ऐसे सिचुएशन में एसएससी को बोल दिया जाता है तुम झूठ बोल रहे हो, तुम्हारे किराए से हमें मतलब नहीं है, तुम दो रुपए किराए पे दो, हमें क्या लेना देना, हमने रूल निकाला इसके हिसाब से टैक्स देना होगा। तो यहां पे ऐसे सिचुएशन में जीएवी जो होगा वो होगा एक लाख। सिचुएशन नंबर टू देखिए, एक्सपेक्टेड रेंट हमारा है एक लाख और मेरा जो रेंट है, मैं पिछला ही सवाल ले लेता हूं, आठ हजार रुपये महीने का था, ये था छह महीने, ग्यारह हजार रुपये महीने का था चार, तो आठ हजार के हिसाब से कितना बनता है सर अड़तालीस, ग्यारह के हिसाब से कितना बनता है चौवालीस, टोटल कर दिया तो नाइन्टी टू, यानी सर दो महीने की वैकेंसी है, या दो महीने पे किराए पे रहता या तो आठ हजार के हिसाब से चढ़ाता या तो ग्यारह हजार के। मान लो आठ हजार के हिसाब से दो महीने पे चढ़ाते आप तो सोलह हजार और एड ऑन कर देते तो कितना बन जाता। यानी गवर्नमेंट अगर मैं पूरे साल किराए पे रखता तब भी गवर्नमेंट का जो रूल है उससे कहीं ज्यादा बन रहा था। तो गवर्नमेंट कहता जी आप जो बताएंगे वही किराया वैलिड माना जाएगा। तो मैंने बोला सर मेरा अभी फिलहाल ए ट्रिपल आर जो बन रहा है वो बन रहा है नाइन्टी टू। बोला आपका रूल ठीक है, आप कम किराए नहीं दे रहे, तो ऐसे सिचुएशन में यहां पे जीएवी क्या माना जाएगा, लोअर। तीसरा केस देख लीजिए, मान लेते हैं एक्सपेक्टेड रेंट है मेरा एक लाख और मेरा रेंट जो है, रेंट मैंने दिया सर बीस हजार रुपए महीने के किराए पे दिया मैंने, बीस हजार रुपए महीने के किराए पे दिया आठ महीने तक, चार महीने खाली रहा मेरा। बीस हजार महीने का किराया दिया, चार महीने क्या रहा, तो मेरा ए ट्रिपल आर क्या होगा, एक लाख। तो गवर्नमेंट कहता है भैया तुम जो निकाल रहे हो तुम्हारे रूल को ही मानेंगे, क्योंकि पूरे साल मेरे से तो बेहतर निकाल रहे हो तुम। तो यहां पे क्या बन जाएगा, यानी लोअर वाला कॉन्सेप्ट कब लगता है, जब आपका गवर्नमेंट वाले रूल से कम आ रहा हो और आपका टोटल मिलाए तो गवर्नमेंट से ज्यादा जा रहा हो। हायर वाला कब लगेगा, जब आपका गवर्नमेंट के हिसाब से कम आ रहा हो और टोटल भी करो तब भी आपका कम ही पड़ रहा है, तो गवर्नमेंट बोलते तब तो हम तुम्हारा मानेंगे ही नहीं। अब सिंपल सी बात है ना, आप देखो सिंपल सी बात है, मैंने कहा सर एक्सपेक्टेड रेंट है यहाँ पे एक लाख, आपने कहा मेरा पूरे साल किराए पे था दस रुपए महीने के हिसाब से, तो बारह एक सौ बीस, गवर्नमेंट क्या कहेगा, झूठ बोल रहे हो, किस पे टैक्स लेंगे। तो यहाँ पे क्या है ऐसा कंडीशन बना, यहाँ पे कंडीशन बना आपका ओवरऑल तो हमसे कमी जा रहा है तो, तो तुम गलत बोल रहे हो, हम ओवरऑल के हिसाब से लेके चले। तो ये तीन केसेस बन सकता था जो कि हमारा यहाँ पे भी मैंने कंसिडर किया। क्लियर है? बच्चे पूछ रहे पांच हजार छह हजार कहाँ से आया, मेरा मानना है वो अजम्पशन है, क्वेश्चन में नहीं है। और जाने दो, ठीक है। एक और सवाल देखें, ये सवाल मैं रखूंगा आपके होमवर्क में, लेकिन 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 पहले समझना होगा, पहले एक बार आप।